चेकिंग से 20 करोड आया लेकि उससे इंडारेक्ट टेक्स बहुत आता है कि लोग जब सड़क पे गाड़ियां पकड़ी जाने लगती हैं बिना पर्मिट की तो सब अपने आप उनलाइन जाके टेक्स भरना शुरू कर देते हैं तो हमको करीब 1.200-200 करोड उससे मिल गया एंफोर्समेंट का डायरेक्ट इंडायरेक्ट और करीब 190 करोड हमको बकाया बसूली मिल गई जो 2003-2004 से बकाया था तो इस साथ से हमारा टारगेट पूरा हो गया enforcement का कि एक लोगों के उपर दवाव बना कि बिना पर्मिट के बिना फिटनेस के चलेंगे तो उनके खलाब कारवाई होगी और penalty लगेगी तो उस penalty जब सलकों पर penalty लगी तो उन्हों जाकर जो भी बिना पर्मिट के थे उन्हों टेक्स जमा करने शुरू कर दिये दूसरा बकाया बसूली में कि पुराने जो 200-300 करोर बकाया था उस पे हमने विशेस महीम चला के और 190 करोर के करीब 194 करोर हमने बसूला इन दिनों उससे हमारा काम चल गया और हम टार्गेट अचीब कर लिया जो भी हमारी कारवाई होती है पूरे प्रदेश ब्यापी होती है हर जिले में होती है इंडिया फरस्ट को बहुत-बहुत स्थू वकामना है नया चैनल ख़वरों की दुनिया में नए आयाम इस्थापित करेगा और समाचारों के साथ साथ जो रचनात मक्काम समाज में होते हैं उसको भी प्रिकट करने का प्यास करेगा मेरी बहुत-बहुत सुफ़कामने है मुझे चेनल का नाम बहुत अच्छा लगा इंडिया फस्थ मैं भगवान से प्रात्ना करती हूं कि चेनल भी फस्थ रहे और जब आप इंडिया फस्थ की बात कहरे हो आपने नाम इंडिया फस्थ रखा है तो आपके चेनल से बहुत बात हैं पूरी दुनिया को पता लगना चाहिए जिसमें बास्तों में इंडिया फस्थ है मेरी पूरी पूरी शुब कामना है इंडिया फस्थ यह जो चेनल है जिस तेजी से आंगे बढ़ता है आपको आस्तोस जी को चैनल को इनके सहयोग्यों को सब को बहुत शुब कामना मेरी होगी